Group policy के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों ये Group Policy का हमारा लास्ट वीडियो होने वाला है। तो मैं ऐसे ही क्विकली रिव्यू कर रहा था तो हमने दो पॉइंट, दो तीन पॉइंट्स मिस किए हैं, तो मैं उनको इस वीडियो में आपको बता दूँगा। तो ये हमारा Group Policy का लास्ट वीडियो होगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्रिएटिंग अ जीपीओ ये हम कर चुके हैं, Copying and Paste ये अभी तक हमने नहीं किया, इस वीडियो में देखेंगे। और ये भी हमने नहीं किया, importing and exporting, group policy modelling भी हमने नहीं किया, जीपीओ Group Policy Result भी नहीं किया हमने, ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम इस पूरे के पूरे एपिसोड को देखें तो हमने क्या-क्या कवर कर लिया है वो भी देख लेते हैं। ये भी हमने पॉइंट को कवर कर लिया है, एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट को भी कवर लिया है, Group Policy क्या होती है, Group Policy ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, Group Policy कैसे काम करती है, कंपोनेंट, ठीक है। बेनिफिट्स को अभी हमने कवर नहीं किया है, बेनिफिट्स को भी हम अभी समझ लेंगे। सिसवॉल हमने कवर कर लिया है, ठीक है। Group Policy लिंक करके रिप्लिकेशन और, अ, Import को भी हम अभी इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो ये, ये सारी, सारी चीजें हमने कवर कर ली हैं। तो हम चलिए देखते हैं, सबसे पहले एक Group Policy को हम, अ, Copy करके देखते हैं, ठीक है, Copy and Paste करके, और Import एक्सपोर्ट भी करके देखते हैं, ठीक है। उसके लिए मैं आ जाता हूँ अपने डोमेन कंट्रोलर के ऊपर, ठीक है। डोमेन कंट्रोलर पे आप कंसोल ओपन करोगे Group Policy का। Group Policy का कंसोल ओपन करने के बाद यहाँ पर आप आओगे, मान लीजिए आपको कोई Group Policy Copy करनी है, जस्ट लाइक ये मैंने एक सॉफ्टवेयर वाली Group Policy है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल। अगर Copy क्यों करते हैं ये इंपॉर्टेंट समझना जरूरी है दोस्तों। Copy इसलिए करते हैं, मान लीजिए ये मेरी एक सिंगल डोमेन है, learn Azure, learn in Hindi, ठीक है, learninhindi डॉट कॉम, ठीक है। अगर मेरे पास मल्टीपल डोमेन्स हैं, मान लीजिए एक और डोमेन होती, ये मेरी एक रीजन में है, एपैक रीजन में है, दूसरी मेरी ईमिया रीजन में हो गई, ईमिया मतलब आपके पास मल्टीपल डोमेन्स का सिनेरियो है, ठीक है। अगर आपको Group Policy Copy करनी है फ्रॉम एक डोमेन से दूसरी डोमेन पे, ठीक है, मुझे सेम Group Policy लगानी है, ये सॉफ्टवेयर वाली सेम Group Policy दूसरी डोमेन पे लगानी है, ठीक है, तो उसके लिए हम कैसे कर सकते हैं। तो हमारे पास दो ऑप्शंस हैं यहाँ पर, एक है Import और एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट एंड Import, और दूसरा है Copy Paste, ठीक है। तो Copy Paste करने के लिए दोस्तों क्या, क्या आप यहाँ पे Copy करोगे, ठीक है, और यहाँ पर न्यू ऑब्जेक्ट पे जाके दूसरी डोमेन के भी न्यू ऑब्जेक्ट पे जाके उसका कंसोल आपको यहीं पे खोलना पड़ेगा। यहाँ पर आपको Paste का ऑप्शन उसमें भी दिखेगा, सिर्फ आप Paste करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आएँगे, जैसे ही आप Paste करोगे तो यहाँ पर दो ऑप्शन आएँगे, use the default permission for the new GPO और preserve the existing permission. Preserve the existing permission, जो परमिशंस इस जीपीओ में है सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर अंडरस्कोर इंस्टॉल में वही परमिशंस आपको रखनी है या फिर आप नई परमिशंस लाना चाहते हो उसके ऊपर जो कि डिफ़ॉल्ट है, ठीक है। तो आप अकॉर्डिंगली जो भी यूज़ करना चाहते हो अपनी सिचुएशन के हिसाब से, मैं यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वाला ले लेता हूँ कि नई परमिशंस, ठीक है। तो ये जीपीओ आपकी copy Paste हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर जब ये जीपीओ copy Paste हो जाएगी तो यहाँ पर आपको दिखने लगेगी, ठीक है। इसको आप ओके कर सकते हो। तो ये आ गई हमारी copy of software install underscore install, ठीक है। तो जैसे ही कोई copy होती है, जीपीओ Paste होके आती है, तो उसके आगे लिख के आता है copy ऑफ, ठीक है। तो ये चीज आप देख लो, उसमें जो परमिशंस होंगी वो सेम होंगी, जैस, जैसी सॉरी परमिशंस मैं बोल रहा हूँ, सेटिंग्स जो भी सेम होंगी एज इट इज होंगी जैसी कि इसमें थी सॉफ्टवेयर अंडरस्कोर इंस्टॉल में, ठीक है। तो ये ये जीपीओ इसकी copy, मतलब इसकी मिरर copy है, ठीक है। अब ये एक हमने चीज समझ ली। अब हमें क्या है, एक्सपोर्ट और Import भी समझना है, ठीक है। एक्सपोर्ट करने के लिए दोस्तों क्या है, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको ये बता चुका हूँ, फिर से मैं बता देता हूँ। इस जीपीओ को हम एग्जांपल के तौर पे देखते हैं, ठीक है। वॉलपेपर, ठीक है, आप इसका बैकअप लीजिए। सबसे पहले सबसे पहले आप इसका बैकअप लेंगे। मान लीजिए बैकअप फोल्डर पे मैं बैकअप लेने जा रहा हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आज की डेट भी डाल सकते हैं। आज की डेट है नाइन्थ मार्च, ठीक है। इसको मैंने बैकअप ले लिया। ये बैकअप लेने के बाद, ठीक है, ये बैकअप हो गई हमारे पास। अब मैं क्या करूंगा, अब मुझे इस जीपीओ को कहीं यूज करना है, Import करना है। Import करने के लिए क्या होता है दोस्तों, आप एग्जिस्टिंग जीपीओ में भी Import कर सकते हो, किसी भी एग्जिस्टिंग जीपीओ पे। मान लीजिए इस वाली जीपीओ पे मुझे Import करना है वॉलपेपर की सेटिंग, तो आप यहाँ पे क्लिक करके Import सेटिंग पे क्लिक करोगे। Import सेटिंग पे क्लिक करने के बाद, ठीक है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ये मिलता है कि पहले जो एग्जिस्टिंग आपकी जीपीओ है, एग्जिस्टिंग जीपीओ, इसका आप बैकअप ले लो, ठीक है, Import करने से पहले। तो ये भी आप कर सकते हो कि इसका बैकअप ले लो। ये रिकमेंडेड इसलिए होता है क्योंकि क्या होता है कि हो सकता है कुछ मिसकॉन्फ़िगरेशन हो जाए, तो इसलिए आप पहले इसका बैकअप ले लो। बट यहाँ पर टेस्टिंग पर्पस के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसको जो है ना टेस्टिंग पर्पस के लिए मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ, ठीक है। हमें कौन सी ली थी, वॉलपेपर। यहाँ पे देख लीजिए, आप डेट भी वेरीफाई कर लीजिए कि नौ मार्च लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और इसको आप नेक्स्ट कर दीजिए, तो ये हमारी सेटिंग Import हो गई इसमें वॉलपेपर वाली भी, ठीक है। अगर आपको देखना है वॉलपेपर की सेटिंग तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ये वॉलपेपर आ गई, ठीक है। दूसरा एक ऑप्शन होता है दोस्तों सर्च का, कंट्रोल एफ। यहाँ पर अगर आपको जैसे मान लीजिए बहुत सारी सेटिंग्स लगी होती हैं, हमें फाइंड करना होता है कभी-कभी, ठीक है। तो हम इन सेटिंग्स को फाइंड भी कर सकते हैं। वॉलपेपर आपने डाला यहाँ पर, इसको पहले आपको एक्सपेंड करना पड़ेगा, फिर कंट्रोल एफ करना पड़ेगा और यहाँ पे लिख दीजिए वॉलपेपर। ये देखिए आप, ये इससे मैच हो गया। तो आप थाउजेंड सेटिंग्स होती हैं तो आप ऐसे इसको फिल्टर कर सकते हो। दोस्तों अब ये क्वेश्चन आता है कि हम जीपीओ को कैसे फाइंड करेंगे, मतलब कि पर्टिकुलर जीपीओ, जैसे आ, मैंने यहाँ पे एक वॉलपेपर की जीपीओ बनाई हुई है या सॉफ्टवेयर की जीपीओ बनाई हुई है, ऐसे हमारी ऑर्गेनाइजेशन में थाउजेंड जीपीओ होती हैं, ठीक है, हंड्रेड जीपीओ होती हैं। तो, तो, तो हम कैसे फाइंड करेंगे कि कौन सी जीपीओ। जनरली क्या होता है, जीपीओ जब कोई बनाता है तो उसका नेमिंग कन्वेंशन होता है, उससे रिलेटेड हो जाता है जिस सेटिंग से रिलेटेड वो जीपीओ बनी हुई है, ठीक है। तो आ, इस चीज को फाइंड करना थोड़ा सा टफ जॉब होता है, ठीक है। उसके लिए क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे जैसे आ गए, यहाँ पे डोमेन पे, यहाँ पे सर्च पे क्लिक किया, ठीक है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आप जो है यहाँ पर किस डोमेन के लिए कर रहे हो या फिर ऑल डोमेन्स पे फॉरेस्ट में क्लिक कर सकते हो, किस डोमेन पे आपको क्या फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने दे दिया वैल्यू वॉलपेपर, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे वॉलपेपर दे दिया मैंने, ठीक है। तो ये आ, दोस्तों जस्ट सपोज मान लीजिए आपको एक जीपीओ फाइंड करनी है, ठीक है, Group Policy ऑब्जेक्ट के अंदर एक जीपीओ फाइंड करनी है कि कौन सी जीपीओ है। तो आपके पास क्या होगा, यहाँ पर तो मेरे पास कुछ कम GPOs है, बट जनरली प्रोडक्शन में क्या होता है, हंड्रेड प्लस GPOs होती हैं, ठीक है, बहुत सारी GPOs होती हैं, तो उनमें फाइंड करना बहुत मुश्किल जॉब होता है। बट आप जनरली हमेशा क्या जीपीओ के नाम को ना हमेशा उसकी सेटिंग के हिसाब से रखिए। जस्ट लाइक जैसे मैंने एक वॉलपेपर यहाँ पे जीपीओ बनाई हुई है, तो मैंने इसके अंदर वॉलपेपर डिजाइन किया, बट ये किस लोकेशन के लिए बनी है, किस डोमेन के लिए बनी है, ठीक है, किस ओयू के लिए बनी है, आप उसको भी यूज कर सकते हो नाम में, ठीक है। उससे क्या फायदा होगा कि आपको इजीली पता चल जाएगा जीपीओ का नाम देखते ही कि वो कहाँ पे लिंक है और क्या कर रही है, ठीक है। तो ये ये बहुत जरूरी है। अगर जस्ट सपोज मान लीजिए मुझे कोई जीपीओ फाइंड करनी है, ठीक है, तो यहाँ पर आप डोमेन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपको सर्च, ठीक है, सर्च पे आएगा अगर आप जीपीओ को किस नाम से फाइंड करना चाहते हो, ठीक है। तो ये नाम में क्या कंटेंट है, वॉलपेपर मैं लिख देता हूँ वॉलपेपर, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर आप सर्च करोगे तो वॉलपेपर की जीपीओ आ गई, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सर्टेन पैरामीटर दिए हुए हैं सर्च आइटम करने के लिए, जीपीओ लिंक, ठीक है, सिक्योरिटी ग्रुप किस किस पे मैप है।
ठीक है, तो वो उस तरीके से आप यहाँ पर फाइंड कर सकते हो चीज़ों को, ठीक है। टेस्ट, अम, यहाँ पर सिक्योरिटी ग्रुप मैंने किसी में ऐड किया होगा, ठीक है, तो मुझे ऐसे करके आप फाइंड कर सकते हो यहाँ पर सिक्योरिटी ग्रुप, ठीक है। सिक्योरिटी ग्रुप के हिसाब से सिक्योरिटी ग्रुप जस्ट लाइक यहाँ पर मैंने ऑथेंटिकेटेड यूजर यूज किया है, यहाँ पे भी ऑथेंटिकेटेड यूजर यूज किया है, यहाँ पर वॉलपेपर, ठीक है, वॉलपेपर अंडरस्कोर एडी, अगर मैं इसको ही फाइंड करके देखता हूँ, ठीक है, wallpaper underscore AD security group, ठीक है, यहाँ पर आप लिखोगे वॉलपेपर अंडरस्कोर एडी, ठीक है, ऐड, और यहाँ पर सर्च करोगे, ये देखिए ये आ गई लर्न तो इसके जी I D भी आ गया, इस जीपीओ का नाम भी आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हो, ये बहुत इजी वे है, ठीक है। दोस्तों, दोस्तों दूसरा ऑप्शन क्या आता है, W M I filter. W M I filter हमारा दोस्तों यूज क्या किया जाता है, मान लीजिए आपके इन्वायरमेंट में बहुत सारी मशीन्स होंगी, ठीक है, आपको पर्टिकुलर एक ओ एस से जीपीओ लगानी है, मान लीजिए 2008 पे लगानी कोई जीपीओ या 2012 पे लगानी है जीपीओ, ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से लगानी है, ठीक है। कुछ कुछ सेटिंग्स होती है ना जो ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से होती हैं, तो आप डब्ल्यू एम आई फिल्टर का यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने एक डब्ल्यू एम आई फिल्टर बनाया हुआ है, ठीक है, ये किसके लिए बनाया है, ये आपको इंटरनेट पे कमांड मिल जाएंगी जनरली, ठीक है। Select Windows 32 operating system where caption like win, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा है कि विंडोज से रिलेटेड जितने भी हैं उनको ये फाइंड करेगी, ठीक है, उनको ये फाइंड करेगी डब्ल्यू एम आई क्वेरी। यहाँ पे एक डब्ल्यू एम आई क्वेरी लिखी हुई है, ये बहुत ही इजी होती है, बस खाली आपको क्वेरी फाइंड करनी होती है, ठीक है। इसके लिए क्या करोगे आप, यहाँ पर न्यू पे क्लिक करोगे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में जो भी आपको लिखना है इससे रिलेटेड कि किस लिए किसके किससे रिलेटेड बनाना चाह रहे हो। मान लीजिए यहाँ पे मैं विन थर्टी टू लिख देता हूँ, ठीक है, विंडोज 32, ठीक है, ऐड पे क्लिक करोगे, ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ना, रूट सी एम थर्टी टू ये कुछ क्लासेस होती हैं नेम स्पेस, ठीक है। तो ये आपको जिससे रिलेटेड जैसे चाहिए, मान लीजिए आपको चाहिए आ, कि मुझे फाइंड करना है विंडोज 2010 कितने ऑपरेटिंग सिस्टम है, 10 की रिलेटेड क्वेरी, तो वो आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी, ठीक है। उसको लाके यहाँ पर Paste कर सकते हो, जैसे मैंने ये किया हुआ है Paste यहाँ पर, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से Paste कर सकते हो ये, ठीक है, और इसको सेव कर सकते हो। सेव करने के बाद दोस्तों ये आपकी क्वेरी का यहाँ पे बन गया, ठीक है। फिर आप नई जीपीओ जैसे कोई बनाते हो, कोई जीपीओ बनाते हो, तो यहाँ पर आके उस क्वेरी को लिंक कर सकते हो। जैसे अभी मेरे में न्यू डब्ल्यू एम आई फिल्टर दिख रही है, ठीक है, आप इसको यहाँ पर लिंक कर सकते हो, ठीक है। आप लिंक करोगे तो आपकी जीपीओ क्या करेगी, जो ये जीपीओ है पर्टिकुलर किसी ओयू से लिंक होगी, मान लीजिए इस ओयू से लिंक है न्यू अंडरस्कोर ओयू, और आपने डब्ल्यू एम आई फिल्टर बनाया हुआ है विंडोज 10 के लिए, ठीक है। तो और इस ओयू में विंडोज 10 है, विंडोज 8 है, विंडोज 11 है, बट ये जीपीओ किसके लिए एप्लीकेबल होगी, ओनली फॉर विंडोज 10, अगर डब्ल्यू एम आई फिल्टरिंग लगी हुई है। तो ये हो जाता है कि हम इसके थ्रू फिल्टरिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक, एक चीज हो गई, ठीक है। अब स्टार्टर जीपीओ, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था, स्टार्टर जीपीओ हमारी क्या होती है, टेम्पलेट्स होती हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी टेम्पलेट बनी बनाई होती हैं, अगर आपको उनको यूज, यूज करना हो तो आप यूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर हमारी टेम्पलेट किसके लिए है, ये बाय डिफॉल्ट बन के है group policy remote update firewall ports, ठीक है। ये फायरवॉल पोर्ट्स से रिलेटेड है और ये भी, अ, रिपोर्टिंग फायरवॉल पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है। अगर आप इनको यूज करके कोई जीपीओ बनाना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। Group Policy Modeling क्या होती है दोस्तों, जैसे ही हम कोई नई Group Policy की टेस्टिंग करना चाहते हैं, ठीक है, तो हम इसको यूज कर सकते हैं। जनरली, अ, मैं इसको अवॉइड करिए आप, ठीक है। आप जैसे कोई जीपीओ बनाते हो, जीपीओ बनाने के बाद उस जीपीओ को पर्टिकुलर टेस्ट मशीन आपके पास होनी चाहिए एनवायरनमेंट में, ता-, ताकि आप टेस्ट कर सको, राइट रिजल्ट मिल सके, देन आप उसको आप प्रोडक्शन में ले जाओ, ठीक है। तो ये चीज आप यूज करिए। जीपी रिजल्ट यहाँ पे होता है। जीपी रिजल्ट जैसे मान लीजिए आपको किसी कंप्यूटर का, रिमोटली कंप्यूटर का जो ना रिजल्ट निकलना, निकालना है, तो यहाँ पर अनदर कंप्यूटर पे क्लिक करके यहाँ पर उस कंप्यूटर का विंडोज 10, मान लीजिए मेरा कंप्यूटर है विंडोज 10, मैंने यहाँ पर उसको दे दिया और जीपी रिजल्ट मैं उसका निकाल लूंगा। ये जनरली क्या होता है, डब्ल्यू एम आई पोर्ट्स ओपन होने चाहिए, ठीक है, अदरवाइज आरपीसी एरर आ जाएगी, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं और इसको हम यूज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो, तो ये थोड़ा सा टाइम लेता है, ठीक है, तो मैं इसको बंद कर देता हूँ, आरपीसी एरर आएगी, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है हमारे लिए कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये जीपीओ हमारी इफेक्टिवली अप्लाई हो रही फ्रॉम द सर्वर साइड, ठीक है। सर्वर साइड अप्लाई होने के लिए तीन चार चीजें आपको देखना पड़ता है। पर्टिकुलर मान लीजिए कि मुझे एक जीपीओ है विंडोज 10 पे लगी हुई है, ठीक है, विंडोज 10 एक हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो कह रहा है नहीं हमारे ऊपर कोई जीपीओ नहीं लगी हुई है। तो सबसे पहला आपका जो है ना, आपको क्या देखना पड़ेगा, W D S A dot M S C, ठीक है। मुझसे बोलते हैं कि विंडोज 10 पे जीपीओ नहीं लगी हुई है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर एडवांस पे गया, इसको एडवांस फीचर्स पे इनेबल किया और यहाँ पर विंडोज 10 को मैंने कंप्यूटर पे क्लिक करने के बाद विंडोज 10 को मैंने फाइंड किया कहाँ है, विन 10 फाइंड किया मैंने, कहाँ है विन 10 की लोकेशन देखना है मुझे, ऑब्जेक्ट लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है। ये है विंडोज 10 की ऑब्जेक्ट लोकेशन, ठीक है। इसको आप नोटपैड पे copy कर लो। ये तरीका है जिसके थ्रू आप ट्रबल शूटिंग कर सकते हो। बहुत सिंपल तरीका है, इसमें कुछ भी आपको अलग दिमाग नहीं लगाना और 99% आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। अब ये विंडोज 10 की लोकेशन क्या है हमारी, यहाँ है, ठीक है। अब आईटी पे देखिए, ये आईटी है, ओयू लैपटॉप है, इसके अंदर विंडोज 10 पड़ा हुआ है, ठीक है। अब वो बोलेंगे कि जो पॉलिसी कौन सी होगी, मान लीजिए सॉफ्टवेयर वाली हम एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर वाली लिंक है, यहाँ पर इन्फोर्स भी हो रही है, सॉरी इन्फोर्स नहीं हो रही है, लिंक है, लिंक हो, लिंक पे क्लिक है, यस, ऑथेंटिकेटेड यूजर है यहाँ पर, ठीक है। अब आप इसको यहाँ पर देख सकते हो सेटिंग्स पे आके, सॉरी यहाँ पर आप देख सकते हो ये ना हमारा यूजर वर्जन और कंप्यूटर वर्जन सेम हमेशा होना चाहिए, ठीक है। यूजर वर्जन और computer version, sorry user version हमारा सेम होना चाहिए किससे, एडी वर्जन और सिसवॉल वर्जन से, और कंप्यूटर वर्जन भी हमारा सेम होना चाहिए एडी वर्जन और सिसवॉल वर्जन से, ठीक है। पहला ये हो गया हमारा, ठीक है। दूसरा क्या होता है दोस्तों कि आपको डेलीगेशन पे आके यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव यूजर्स पे क्लिक करना है, जो भी यहाँ पे स्कोप पे ऐड है, ठीक है, उसको मान लीजिए यहाँ पे कोई ग्रुप ऐड होता, ठीक है, तब भी आपको यहाँ पर आके वही ग्रुप को यहाँ पर आके प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है, सॉरी इसके एडवांस पे क्लिक करना है, और एडवांस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जैसे ऑथेंटिकेटेड यूजर ऐड है, ठीक है, ऑथेंटिकेटेड यूजर पे आके यहाँ पर देखना है अप्लाई Group Policy अलाउ होना चाहिए, ठीक है। ये, ये थोड़े से सर्टेन पैरामीटर्स होते हैं जो आपको वेरीफाई करने हैं अपनी साइड से, ठीक है। कि फिर उसके बाद क्या करना है दोस्तों आपको, ये हो गई हमारी first phase of the troubleshooting. फिर उसके बाद आपको क्या करना है, अगर uh, आप क्लाइंट को रिक्वेस्ट कर सकते हो कि भैया वो आपको जीपी रिजल्ट स्लैश आर, ठीक है, जीपी रिजल्ट आपको दे सके, ठीक है। जीपी रिजल्ट रन करने से पहले वो अपने सिस्टम पर जीपी अपडेट फोर्स कमांड भी रन करेगा, ठीक है। जीपी, जीपीओ दोस्तों हमेशा अप्लाई होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो मतलब आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और एक चीज और सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको ये भी वेरीफाई करना है कि जैसे ये जो जीपीओ है मेरी सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन, इसकी सेटिंग्स पे जाओगे तो इसकी सेटिंग्स में यूजर कॉन्फ़िगरेशन हमारी डिसेबल, मतलब यूजर कॉन्फ़िगरेशन में डिसेबल नहीं है, नो सेटिंग्स है, ठीक है, नो सेटिंग डिफाइन, ठीक है। या इसका मतलब यूजर के लिए कोई भी सेटिंग्स इसमें नहीं है, कंप्यूटर के लिए सेटिंग्स है। तो ये जीपीओ हमारी कंप्यूटर पे ही अप्लाई होनी चाहिए, कंप्यूटर ओयू पे ही लिंक होनी चाहिए, ठीक है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसमें user no use no setting define है यूजर में, तो आप इसको क्या कर सकते हो, यहाँ पर आके इसमें यूजर कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग डिसेबल भी आप कर सकते हो, ठीक है। डिसेबल करने से फायदा क्या होगा कि ये यहाँ पर डिसेबल लिख के आ जाएगा। जब ये जीपीओ कभी भी किसी सिस्टम पे मान लीजिए कोई भी विंडोज 10 वाला मशीन इस जीपीओ को डाउनलोड करेगा तो वो यूजर कॉन्फ़िगरेशन को देखेगा नहीं, देखेगा ये डिसेबल है और वो इस पे फोकस करेगा कंप्यूटर इनेबल वाली चीजों पे, ठीक है। तो उससे कंप्यूटर का अपना टाइम बचेगा। तो आपको ये भी मेक श्योर करना है कि आप कौन सी कॉन्फ़िगरेशन यूज कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंगली आपको यूजर अगर कॉन्फ़िगरेशन यूज कर रहे हो तो कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन को डिसेबल करना है, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है। और मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है आप 999 समथिंग GPOs बना सकते हो, ठीक है। तो आपको एक ये भी करना है कि किसी भी कंप्यूटर के ऊपर ज्यादा से ज्यादा 3 4 5 10 जीपीओ ही लगें, इससे ज्यादा जीपीओ ना लगें, क्योंकि क्या होता है नंबर ऑफ जीपीओ जैसे बढ़ती है ना, कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्लो हो जाएगी जिस कंप्यूटर पे वो अप्लाई होने जा रही है। तो ये भी आपको मेक श्योर करना है कि कम से कम जीपीओ बन लगे और ठीक है, और ज्यादा से ज्यादा चीजें को, अ, मतलब आप ये भी कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा जो ना GPOs एक की सेटिंग्स इनहेरिट ना हो, मतलब कोलिजन्स ना हो, ठीक है। तो वो भी आपकी, आपको कोशिश करना है कि आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। मैं क्या करूँगा दोस्तों, आपको ये वीडियो तो यहीं पे फिनिश हो रहा है, पर मैं आपको एक काम कर सकता हूँ, मैं आपको अपने चैनल पे मैं एक वो बना रहा हूँ प्लेलिस्ट। मैंने प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनाई हुई है जीपीओ से रिलेटेड, ठीक है। तो मैं इस प्लेलिस्ट में Group Policy से रिलेटेड आगे जितने भी वीडियोस होंगे वो मैं डालता रहूँगा। वो होंगे हमारे ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड, ठीक है, ट्रबल शूटिंग और जीपीओ, कुछ जीपीओ होंगे रिस्ट्रिक्टेड पॉलिसी, लोकल एडमिनिस्ट्रेटर बनाने वाली पॉलिसीज, ठीक है, मैं उनको डालता रहूँगा रेगुलरली, ठीक है, यहाँ पर। बट वो हमारे एपिसोड का पार्ट नहीं होंगे, मतलब वो Active Directory प्लेलिस्ट का पार्ट नहीं होंगे, GPOs के पार्ट होंगे, Active Directory के प्लेलिस्ट का पार्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो उससे फायदा क्या होगा आपको, मैं जीपीओ में करीबन पचास साठ, चालीस से पचास और वीडियो बना सकता हूँ हर एक कंडीशंस पे। बहुत जीपीओ बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है। तो ये आपको मतलब आपको हैंड्स ऑन होना चाहिए, तो आप इसके लिए लैब भी करो, ठीक है, क्योंकि गलती होने के चांस सबसे ज्यादा जीपीओ में होते हैं, करेक्ट, क्योंकि हम उसको रेगुलर बेसिस पे काम करते हैं जीपीओ पे, तो गलती होने के एज अ सिस्टम एडमिन आपसे सबसे ज्यादा चांसेस गलती होने के जीपीओ पे रहेंगे चांसेस। तो ये चीज आप कर सकते हो, इसकी प्रैक्टिस बहुत ही जरूरी है, ठीक है। तो मिलते हैं दो-, तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में, और बात करेंगे हम नए वीडियो में। नए वीडियो में हम समझेंगे सर्विस अकाउंट्स के बारे में, group policy sorry service account के बारे में कि वो कैसे यूज होते हैं, कैसे बनाते हैं सर्विस अकाउंट और क्यों रिक्वायर है सर्विस अकाउंट, ठीक है। Thank you.